कुंदन सिंह कोई आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी कुंदन सिंह, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
जी नमस्कार।
हाँ जी नमस्ते, बताइए।
हम कहना चाहते हैं कि sanatan धर्म में पहले भेदभाव था।
अच्छा, पहले भेदभाव था।
अब नहीं है।
ओके, तो sanatan नहीं रहा क्या वो?
अब नहीं है।
तो sanatan वो नहीं रहा, sanatan से बदल गया, नवातन हो गया अब।
नहीं, पहले था, अब नहीं है।
तो चेंज हो गया ना, जब चेंज हो गया तो sanatan कहाँ रहा, अब नवातन हो गया होगा। अब तो नवातन हो गया होगा ना। जब sanatan का तो मतलब हुआ जिसमें कुछ चेंज ही नहीं हो सकता, जो पहले था वही आज है। तो आप कह रहे हैं कि sanatan धर्म में आपके चेंज हो गया, तो क्या आप नव सनातनी बन गए, नवातन बन गए आप? जी कुंदन सिंह जी, तो अभी तो आप कह रहे हैं कि पहले भेदभाव था अब नहीं है।
कोई चेंज नहीं हुआ है।
हुँ।
तो हम कह रहे हैं कि पहले जो था वो हम देखे भी नहीं है पहले क्या होता था, अब का बात कर रहे हैं।
अच्छा, तो अभी तो आप कह रहे हैं कि पहले था अब हो गया, अब यू टर्न मार लिए, मेरे सामने ही यू टर्न मार लिए, फिर से sanatan बदल गया। हुँ।
sanatan कभी बदल ही नहीं सकता है।
तो नहीं बदल सकता है तो पहले भेदभाव कैसे था? हुँ, पहले जो है भेदभाव कैसे था फिर, अगर नहीं बदल सकता है तो?
तो पहले था तो वो हमारे पूर्वज का बात है, उसमें हम हमको क्या कहना है।
बोलिए। भाई आपके पूर्व तो आप क्या कहना चाहते हैं कि आपके पूर्वज जो हैं अच्छे व्यक्ति नहीं थे? हुँ, क्यों? आपके पूर्वज जो हैं अच्छे व्यक्ति नहीं थे? अच्छा, उस दिन आप आए थे कुछ गांधी के बारे में बता रहे थे आप, बोल रहे थे कि गांधी बड़े अच्छे आदमी थे, सबके लिए काम किए थे, फिर आप भाग गए।
नहीं। नहीं। नहीं, गांधी तो सच में महान है ही।
गांधी जो हैं महान है ना? तो गांधी के समय आपका sanatan बदल गया था या वही था?
जी। नहीं, वही था।
वही था ना? तो देखिए ये गांधी ने अपनी किताब में लिखा है, ये पढ़ सकते हैं जो अंडरलाइन मैंने किया है, गांधी ने खुद लिखा है।
मैं स्कूल में अक्सर
हाँ पढ़िए, जोर से पढ़िए जरा।
मैं स्कूल में अक्सर
हम्म, बोलिए। मैं स्कूल में अक्सर अछूत शब्द आते ही आप तो शांत हो गए भाई कुंदन सिंह।
आप टॉपिक पे बात करिए ना, आप ये क्या खोल दिए हैं।
देख लीजिए, देखा आप लोगों ने, देखा आपने? जैसे टॉपिक, ये टॉपिक अभी बता रहे थे गांधी जो है बड़ा महान व्यक्ति थे, बड़ा अच्छा व्यक्ति थे, पढ़ना भी शुरू किए, थोड़ा सा पढ़े तब अचानक इनको वहां सामने दिखा अछूत शब्द और उसको देखते ही इनको टॉपिक याद आ गया। अरे भाई यही टॉपिक तो चर्चा हो रही थी, आप ही तो बोल रहे हैं महान है, उनकी महानता का मैंने उन्हीं के द्वारा लिखा हुआ चीज खोल दिया, तो आप टॉपिक देखते ही उनकी लिखी हुई बात पढ़ते ही इतना घबरा गए कुंदन सिंह। पढ़िए अब एक बार पढ़िए इसको, उन्होंने sanatan के बारे में लिखा है कि आपका क्या sanatan है, पढ़िए, पढ़िए जरा।
नहीं, मेरा कहना है ये पहले जो लिखा गया उसका बात ही नहीं करना है।
तो गांधी, तो आप तो बोल रहे थे कि गांधी के समय में वही sanatan था, तो गांधी तो ये sanatan लिख के गए हैं आपका, एक बार पढ़िए ना, पढ़ने में क्या दिक्कत है? आप काहे नहीं पढ़ रहे हैं, पढ़ने से बच रहे हैं आप? क्यों कुंदन, आप पढ़ने से बच रहे हैं?
तो आप दूसरा टॉपिक लाइए ना, आप ये क्या ला दिए हैं।
दूसरा तो अच्छा, दूसरा टॉपिक भी ले आएंगे, लेकिन आपका sanatan जो है गांधी के समय में क्या था, उसको पढ़ने में आपको क्या दिक्कत आ रही है? आप तो बोल रहे हैं कि आपका sanatan कभी बदल ही नहीं सकता है, अभी कह रहे हैं बदल सकता है, आपका ये sanatan है जो लिखे हैं गांधी ने?
हाँ, sanatan sanatan कैसे बदल सकता है, आप बताइए।
पढ़िए, एक बार पढ़ के सुना देने में क्या दिक्कत आ रही है? तो आप यही कहना चाह रहे हैं कि आज भी का यही sanatan है जो बदल नहीं सकता, तो देखिए गांधी क्या लिखते हैं, लिखते हैं मैं स्कूल में अक्सर अछूतों से छू जाता था और मैं नहीं काहे छोड़ दें हम, ऐसे कैसे छोड़ दें?
अरे बस करिए, छोड़िए। नहीं चुप छोड़ दीजिए।
हैं, हलवा चल रहा है क्या यहाँ पे? हैं, ऐसे छोड़ देंगे? यहाँ पे लिखते हैं मैं स्कूल में, गांधी देखिए क्या लिखते हैं अपनी आत्मकथा में, लिखते हैं मैं स्कूल में अक्सर अछूतों से छू जाता था और मैं यह सच्चाई अपने माता-पिता से कभी नहीं छुपाता था। सुनिएगा ध्यान से, क्या कह रहे हैं, अपने माता-पिता से कभी नहीं छिपाता था। मेरी माँ मुझे कहा करती थी कि अपवित्र से छू जाने पर अपने को शुद्ध करने का सबसे आसान रास्ता है पास से गुजरते हुए मुसलमान को स्पर्श करके अशुद्धता से मुक्त हो जाओ। और मैं अक्सर अपनी माँ का आदर करते हुए उनकी बात मान लेता था। मतलब गांधी बोल रहे हैं कि उनके समय में आपका sanatan क्या था, ये था कि जब स्कूल पढ़ने जाते थे या किसी अछूत से यानी एस सी एस टी से छू जाते थे तो वो अपवित्र हो जाते थे और उनकी माता कहती थी कि तू क्या करना, जैसे कोई अछूत से छू जाना तो तुरंत मुसलमान को छू लेना, तब जो है तुम्हारा पाप हट जाएगा। मतलब मुसलमान इतना ज्यादा पवित्र मानते थे आप और अछूत को इतना ज्यादा अछूत मानते थे कि उसको छू देने से अछूत लग जाता था आप लोगों को। ये आपका sanatan था और नहीं बदला है।
आप मुस्लिम को बीच में क्यों ला रहे हैं?
अरे भाई कहानी का है आप गढ़ने लगते हैं, हम ला रहे हैं यहाँ सामने सामने आपके गांधी यहाँ लिखे हैं कि आपको हिंदी पढ़ने नहीं आती। कितना एजुकेशन लिया है आपने? एजुकेशन कितना लिया है आपने? हिंदी पढ़ने नहीं आती है क्या आपको?
ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन कंप्लीट है, बोलिए।
बताइए। तो ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आपको हिंदी पढ़ने नहीं आती कि यहाँ पे लिखे हैं गांधी ने कि पास से गुजरते हुए मुसलमान को स्पर्श करके अशुद्धता से मुक्त हो जाओ। उनकी माताजी उनको सलाह देती थी और वो अपनी माँ की बात ये मान लेते थे, यही काम करते थे। हैं? आप हमको बता रहे हैं कि हम हम ज- बीच में मुसलमान ला रहे हैं। अरे आपके गांधी जो हैं, आप इतने महान थे, वही बात लिख के गए हैं। और यही नहीं, उन्होंने और भी कुछ लिखा है, इसके पहले भी यहाँ पे ये लिखा है। देखिए यहाँ पे कह रहे हैं जब मैं मुश्किल से 12 वर्ष का था, ये भाषण दिए हैं कब, अहमदाबाद में 14 व 15 अप्रैल 1921 को हुई सप्रेस्ड क्लासेस कॉन्फ्रेंस में। क्या लिखते हैं, जब मैं मुश्किल से 12 वर्ष का था तभी यह विचार मेरे मन में पैदा हुआ था। एक झाड़ू लगाने वाला अछूत जिसका नाम ऊखा था, मेरे घर की टट्टी साफ किया करता था। अक्सर मैं अपनी माँ से पूछ बैठता था कि उसे छूना क्यों ठीक नहीं है, उसे छूने पर मुझे क्यों रोका जाता है। यदि कभी अचानक से मैं ऊखा को छू जाता तो मुझे अपने शरीर को शुद्ध करने और प्रायश्चित करने के लिए कहा जाता था। भाई ये बात जो है गांधी लिखे हैं उस समय। तो भाई आपका sanatan ये है ना। अब बताइए आपका sanatan आज भी यही है या बदल गया है? अब बताइए आप।
ये सब पहले का जो बात है उसको हटाइए, अब जो है वो देखिए।
नहीं नहीं, आपका sanatan यही था और ये गांधी का समय का बात है। यानी अभी अगर ध्यान से देखा जाए तो मुश्किल से सौ सवा साल की बात है, सवा सौ साल की बात है। तो क्या सवा सौ साल में आपका sanatan बदल गया है? क्यों कुंदन सिंह?
sanatan नहीं बदलता है, धर्म किसी का बदलता है।
अरे तो धर्म नहीं बदलता है तो ये प्रैक्टिस कैसे चल रहा था sanatan में? चल कैसे रहा था?
और पहले जो हुआ,
यही तो आपका sanatan था। क्या पहले हुआ, क्या हुआ, बदल गया sanatan आपका?
ये सब पहले का बात है।
पहले पहले की कैसे बात है? कैसे पहले के धर्म ग्रंथ खोल दें अब? ये तो मैंने प्रैक्टिकल लाइफ़ दिखाया कि कोई व्यक्ति जो है अपने बारे में क्या कहता था, समाज के बारे में क्या कहा था, स्पीच दिया था। ये कब की घटना है? ये देख लीजिए, ये घटना है, स्पीच दिया है इन्होंने 1921 में, ये 1923 चल रही है। जस्ट 102 साल 102 साल में आपका सनातन बदल गया। क्यों मिस्टर कुंदन सिंह? 102 साल में ही आपका सनातन बदल गया, क्यों?
sanatan कैसे बदल सकता है?
अरे तो सनातन नहीं बदल सकता है तो प्रैक्टिसेस उसकी कैसे बदल गईं? आपके धर्म ग्रंथ में ये सब बातें लिखी हैं कि नहीं लिखी हैं? बताइए। आपके धर्म ग्रंथ में ये सब बातें लिखी हैं कि नहीं लिखी हैं? कुंदन सिंह?
तो धर्म तो वो पहले की बात है उसको
हुँ, तो पहले की बात है तो फिर आपका धर्म बचेगा कहाँ? छोड़ दिया आपने उस धर्म को जिसमें ये सब बातें लिखी हैं? उस धर्म को छोड़ दिया, धर्म परिवर्तन कर लिया? कुंदन सिंह आपने धर्म परिवर्तन कर लिया?
हम अपना धर्म को कभी छोड़ सकते हैं।
तो आप अपने धर्म को नहीं छू सकते हैं तो फिर आप ये सारी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो आपकी किताब में लिखी है? बताइए, आप ये सारी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो आपके धर्म ग्रंथ में लिखी हैं?
हुँ, मैं क्यों हम क्यों प्रैक्टिस करेंगे?
कुंदन सिंह? तो जब आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं और वो धर्म ग्रंथ में जो बातें लिखी हैं उसको नहीं मान रहे हैं, तो इसका तो मतलब ये हो गया कि आपने धर्म परिवर्तन कर लिया है। आप अपने धर्म को ही नहीं मान रहे हैं। इसका ये कंक्लूजन निकला कि आप अपने धर्म को ही नहीं मान रहे हैं।
आपके कहने से नहीं मान रहे हैं।
तो बता दीजिए मुझे कि किस अछूत को छूने पर आप मुस्लिम को छूकर पवित्र हो जाते हैं?
अरे आप अपना टॉपिक बदलिए ना आप क्या बार-बार
नहीं, क्यों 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 बदले हम? क्यों टॉपिक बदलें? क्यों बदलें? आप आए थे अभी बताने के लिए अपने सनातन का कि सनातन नहीं बदला, सनातन नहीं बदला। यहाँ सबूत सामने मैंने खोल दिया तो आपको टॉपिक याद आ गया। यही टॉपिक पे बात चल रही थी या यही टॉपिक पे बात चलेगी। आप बता दीजिए कि आपका सनातन हुआ कैसे? जो सनातन को मान के आप ये प्रैक्टिस किया करते थे कि अछूत को छू देने से आप इतने अपवित्र हो जाते थे कि मुस्लिम को छू के अपनी शुद्धता बढ़ाते थे। और आज जो है आप कहानी बता रहे हैं कि आपका सनातन है ये। इसका मतलब आप नवातन में कन्वर्ट हो चुके हैं, आपका कोई सनातन कभी नहीं था। ये सब सनातन होता है। हुँ? जिन ग्रंथों में ये सारी बातें लिखी हैं, क्या उन ग्रंथों की प्रैक्टिस आपने छोड़ दी है? अगर नहीं छोड़ी है तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आज भी आप इस तरह की चीज़ें प्रैक्टिस कर रहे हैं और ये आपका कोई सनातन-वनातन नहीं है। ये आप लोगों की छुआछूत की प्रैक्टिस है। ये सनातन हो ही नहीं सकता है।
अरे भाई पहले पहले होता था छुआछूत अब नहीं होता है।
हाँ, तो यही मैं कह रहा हूँ कि पहले छुआछूत होता था। अच्छा पहले छुआछूत लोग क्यों करते थे? ज़रा ये बताइए। पहले सनातन नहीं था आपका? पहले लोगों के मन में ये विचार नहीं था कि इक्वालिटी होनी चाहिए? ये छुआछूत कैसे करते थे? क्या सोच के करते थे? ज़रा वो बताइए हमें। कुंदन सिंह।
अब जो हो गया सो हो गया, अब कुछ नहीं कर सकते हैं।
नहीं क्यों क्यों हो गया? क्यों हो गया? यही तो पूछ रहा हूँ मैं। मतलब आप जो हैं क्या कीजिए कि खूब अपराध कीजिए, आप जो है भ्रष्टाचार कीजिए, आप बलात्कार कीजिए, आप किसी की हत्या कीजिए, मर्डर कीजिए, शोषण कीजिए और कर लेने के बाद से फिर एक दिन क्या कहिए कि अच्छा जो मैंने किया वो सो किया, छोड़ दो।
अब मैं नहीं करूँगा। तो इससे आपके किए हुए जो कुकर्म हैं, वो क्या धुल जाएँगे? वो क्या खत्म हो जाएँगे? आपने जिनको-जिनको कष्ट दिया है, जिनके-जिनके साथ बेरहमी की है, जिनके-जिनके साथ आपने उनको लगातार मानसिक, शारीरिक हर तरह से जो पीछे किया है, सामाजिक स्थिति उनकी बदतर की है, उनकी ज़मीनें छीन ली है, सारा काम किया है, वो क्या वापस उनके पास वापस आ जाएँगे क्या? हैं? आप तो वो सारा काम कर लिए, सारा चीज़ तो छीन लिए, आपकी तो मज़े हो गए, तो उनकी चीज़ें वापस आ जाएँगी क्या? क्यों मिस्टर कुंदन सिंह?
तो छुआछूत होता था तो सब लोग बौद्ध धर्म में गए ना, बदला तो लिए।
अच्छा ये बदला हो गया? बौद्ध धर्म में कौन चला गया? बता दीजिए तो कितने अछूत भारत के लोग जो हैं बुद्धिस्ट बन गए हैं? बताइए हमें, कितने लोग बुद्धिस्ट बन गए?
तो लगभग तो बन ही गए हैं, दस लाख लोग तो लगभग बन गए।
अच्छा लगभग बन गए हैं। अच्छा 10 लाख अ, कितने संख्या है अछूत लोगों की भारत में? एससी एसटी वर्ग की कितने अ, जनसंख्या है?
लगभग होगी बीस पच्चीस परसेंट।
20-25 परसेंट। भारत की जनसंख्या कितनी है?
सवा सौ करोड़।
सवा सौ करोड़ है या 135 या 140 करोड़ है?
एक सौ पैंतीस करोड़।
कितना हुआ 25 परसेंट?
पच्चीस परसेंट यही हुआ लगभग तीस करोड़।
30 करोड़ हुआ, अधिक ही हुआ उससे। अब एक बात बताइए 30 पै- 35 करोड़ लोग में से आप कह रहे हैं कि 10 लाख लोग बन गए, उसे आपका पाप उससे शुद्ध हो गया?
हाँ।
अरे वो उनकी अपनी मर्ज़ी है कि वो बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। इससे आपने जो पाप किया है वो कहाँ से दूर हो गया? उसका जवाब दीजिए ना। आप जो है मान लेते हैं सुनिए, कोई
अरे तो तो सारे दलित तो बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म में गए हैं, आपको आपको नहीं पता है।
सुनिए, सारे दलित बौद्ध धर्म में गए कहानी मत सुनाइए हमको। एक बात बताइए मुझे आप सीधे, आप जो हैं आप हत्यारे हैं, आप शोषणकर्ता हैं, आप क्रिमिनल हैं, आप भ्रष्टाचारी हैं। जिसका आपने उत्पीड़न किया, उसने कह दिया कि भई अब हम जा रहे हैं दूसरा धर्म ग्रहण करने, वो चला गया दूसरा ध- धर्म ग्रहण कर लिया। इससे आपने जो अपराध किया वो कैसे कम हो गया? हम ये पूछ रहे हैं आपसे। उसका निवारण क्या है? उसका पश्चाताप क्या है? उसका रिज़ल्ट कहाँ है? हैं? वो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आप बोल रहे हैं कि वो उधर चले गए, अरे वो जाने दीजिए ना जो जहाँ जहाँ जा रहा है। जिन उनको वो तो उनकी चॉइस है, उनका अपना मन है, जिसको जो मन करेगा धर्म मानने का वो मानेगा ही मानेगा। आप अपना बताइए, आपने इतने साल किया है, आपने उसके प्रायश्चित के लिए क्या किया? आप जो यहाँ पे आए हैं sanatan sanatan करने, आप बता दीजिए मुझे आपने उसके प्रायश्चित में आप क्या कर रहे हैं?
भाई हम क्या करें?
आपके पूर्वजों ने क्या करेंगे बताइए क्या करेंगे आप? उनकी जो ज़मीनें आपके पूर्वजों ने जो आपके पूर्वजों ने जो ज़मीनें हड़पी हैं उनकी, वो ज़मीन लौटा रहे हैं आप?
तो वही तो पूछ रहे हैं हम क्या करें?
लौटा रहे हैं कि नहीं लौटा रहे हैं?
अब कब की बात है, अब तो आप उतना पुराना कौन जाएगा?
आपके पूर्वजों ने हाँ, तो आप आप मतलब आप ये कह रहे हैं कि किसी ने लूटा, तो लूट का सामान तो आप रख लेंगे, लेकिन आप कहेंगे कि पहले जो हो गया, हो गया, लेकिन लूट का सामान नहीं लौटाएँगे। क्यों? लूट का सामान नहीं लौटाएँगे, लेकिन ये कहेंगे कि हाँ, जो हुआ वो गलत हुआ, लेकिन लूट का सामान नहीं लौटाएँगे। लूट का सामान रखने में बड़ा मज़ा है। आपके जितने शंकराचार्य जो मंदिर में बैठे हुए हैं, वहाँ पे इतने सोने-सोने जो रखे हुए हैं, वो सारा डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? कहाँ से आया है सब ये? हुँ? आप लोग इतने-इतने जो संसाधन कब्ज़ा कर-कर के रखे हैं, आपको इतना अगर चिंता होता sanatan sanatan का, तो सबसे पहले दिल बड़ा करते हैं, सारा बाँट देते लोगों में कि भाई ये लीजिए, ये सारा चीज़ लीजिए आप लोग और वापस आप लोग बन जाइए। हम जो चाहते हैं वो तब भी वो उनके ऊपर डिपेंड करता ना। आप तो ज़मीन लैंड डिस्ट्रीब्यूशन तक नहीं किए हैं।
तो S C S C S T बौद्ध धर्म में आप समझ क्यों नहीं रहे हैं?
अरे भाई वो बौद्ध धर्म में जाएँ या कहीं पे भी जाएँ, जब आपने बता दिया 35 करोड़ लोग हैं, 10 लोग ही बने हैं, तो 10 लोग ना गए हैं वहाँ पे। और बौद्ध धर्म क्या होता है?
फिर हमको बौद्ध धर्म से
आ आप आप प्राचीन काल में क्या थे? नहीं, अब बता दीजिए ना आज से 2000 साल पहले आप कौन से धर्म में थे? बता दीजिए।
sanatan धर्म में ही थे।
कौन से sanatan धर्म था बता दीजिए? क्या आप कौन से आज तो आप मंदिर बनवा दिए राम मंदिर, आज से 2000 साल पहले कौन-सा मंदिर बनवाए थे? बताइए sanatan धर्म थे तो, क्या किए थे 2000 साल पहले? बताइए? आज से 2000 हाँ, बताइए।
पहली बात तो आपको बता दें, बौद्ध धर्म ही sanatan धर्म है।
हाँ, देख लीजिए, यहाँ पे ये फँस गए यहाँ पे तो आ गए कि बौद्ध धर्म ही sanatan धर्म है। जैसे बात ये सवाल उठा कि आज आप मंदिर बनवा रहे हैं ब्राह्मणों के, तो 2000 साल पहले कौन-सा मंदिर बनवाए थे? तो क्या कह रहे हैं कि अब मैं बता दूँ कि बौद्ध धर्म ही सना तो आज से 2000 साल पहले आप बुद्धिस्ट थे?
लेकिन हम दूसरा सनातनी वो वाला नहीं है।
अच्छा आप नहीं हैं, तो कौन-सा मंदिर बनवाए थे 2000 साल पहले? ज़रा बताइए हमें।
हम वो sanatan दूसरा है, हम बौद्ध धर्म वाला नहीं है।
आज से 2000 साल पहले अरे तो बौद्ध धर्म वाला नहीं है, दूसरा सनातनी है तो आप मुझे बताइए ना कौन-सा मंदिर बनवाए थे आज से 2000 साल पहले? कुछ तो सबूत होगा ना किसी राम का, कृष्ण का कुछ तो बनवाए होंगे, आपने किसी भगवान का तो बनवाए ही होंगे। जब आज आप इतने धनी हैं, इतने आपके पास गाड़ियाँ हैं, ज़मीनें हैं, संसाधन है, कब्ज़ा है, राम मंदिर खड़ा कर दिए, कृष्ण मंदिर खड़ा कर दिए, तो 2000 साल पहले भी तो आपके राम-कृष्ण ऐसा तो है नहीं कि राम-कृष्ण अभी 50-100 साल पहले पैदा हुए हैं कि आप बनवा दिए। आपका तो 2000 साल पहले sanatan ही है, तो उस समय भी तो राम-कृष्ण रहे होंगे, तो उनका मंदिर कितने बनवाए थे 2000 साल पहले? कितने के सबूत मिले हैं? ज़रा बता दीजिए तो हमें, 2000 साल पहले राम और कृष्ण के कितने सबूत मिले?
सर तब तब तो हमारा पैदा ही नहीं हुआ था, हम क्या बताएँ?
आपका धर्म पैदा ही नहीं हुआ था। लीजिए एक और कहानी सुन लीजिए।
कह रहे हैं हाँ।
अब ये कह रहे हैं अब ये कह रहे हैं कि इनका जो है वही नहीं पैदा हुआ था, इनका धर्म ही 2000 साल पहले नहीं हुआ था या राम-कृष्ण नहीं पैदा हुए थे। कुंदन सिंह।
हम कह रहे हैं हम पैदा ही नहीं हुए थे, क्या बताएँ?
तो जब आप नहीं पैदा हुए थे, तो आप sanatan कैसे हो गए? क्या के यहाँ पे sanatan गाना गा रहे हैं? उस समय से जो आप गाना गा रहे थे sanatan, sanatan का, तो आप पैदा हुए थे उस समय? आप देख के आए थे कि आप sanatan हैं? गाना गा रहे हैं कि sanatan है, sanatan है। जब आप पैदा ही नहीं हुए हैं, जिसकी आपको जानकारी नहीं है, वहाँ की तो ज्ञान दें, बड़े जल्दी चले आए हैं आप यहाँ पे। और जैसे पूरा पोल खुल गया कि आज से 2000 साल पहले अगर आपका धर्म था, तो आपके रामकृष्ण होंगे, दुर्गा काली होंगे, कितने मंदिर एक सबूत दिखा दीजिए ज़मीन के नीचे से। तब ये लोग देवी-देवता नहीं पैदा हुए थे? पैदा हुए होते तो आपने बनवाए भी होते ना, अगर उस समय आप होते तो। अच्छा आज से 2000 साल पहले आप क्या करते थे? ज़रा बताइए तो जब देवी-देवता मंदिर मूर्ति नहीं बनवाते थे, तो आप लोग करते क्या थे उस समय?
तो हम तो पैदा ही नहीं हुए थे, तो हम क्या बताएँ?
बताइए। अरे तो आप नहीं पैदा हुए थे तो आपका sanatan तो पैदा हुआ होगा ना? आपके देवी-देवता तो पैदा हुए होंगे ना? आपके पूर्वज तो पैदा हुए होंगे ना? उन्होंने तो कुछ ना कुछ तो बनवाया होगा ना? ज़मीन से कुछ ना कुछ तो सबूत मिले होंगे ना? आपने नहीं बनवाए थे, आपके पूर्वज तो बनवाए होंगे। एक भी सबूत मिला है आपके पूर्वजों के द्वारा कि आपके पूर्वज रामकृष्ण को मानते थे आज से 2000 साल पहले? बताइए। एक सिंगल सबूत।
इससे आपको क्या लेना-देना है बताइए?
तो चलिए फिर यहाँ से, जब क्या लेना-देना है तो टाइम पास करने के लिए थोड़े रखा है मैंने, चलिए फिर यहाँ से, चलिए। यहाँ पे उसी व्यक्ति को समय दिया जाता है जो डिस्कशन में इंटरेस्टेड हो। आके सवाल भी खड़ा करेंगे और चर्चा जैसे आगे बढ़ेगी, हम पीछे यू टर्न मार के भाग जाएँगे। बताइए आज से ये व्यक्ति जो है यहाँ पे आ गए हैं sanatan, sanatan कहने, सौ साल में गांधी का स्टेटमेंट ये देख के बंदा जो इनका sanatan का भूत उतर गया। उसके बाद से 2000 साल पहले रामकृष्ण का भूत उतर गया। यार रामकृष्ण तो पैदा हुए होंगे ना 2000 साल पहले, उनके कहाँ नहीं मंदिर मूर्तियां मिल रही हैं अगर ये sanatan को मानते थे तो। तो इनके पास, किसी के पास कोई सबूत नहीं है, बस आके झूठ बोलना, झूठी गप्पे हाँकना। डॉक्टर स्ट्राइकर लिखते हैं, दिस टुन्नी वन सेट छोटी जाति से कौन शादी करेगा। ये गालीबाज है, ये ये जो आया था ना ये टुन्नी, ये गालीबाज है ये।